Hello everyone, welcome back to my channel that is English field. Friends, ये जो वीडियो है आपके काफ़ी सारे मैसेजेस आ रहे थे जब से यूपी टीजीटी पीजीटी में टेट लागू करने के लिए बोला गया है, पीजीटी में बीएड के लिए बोला गया है, तो ये बहुत सारी न्यूज़ चल रही है और बहुत सारा कन्फ्यूजन है, जबकि इतना कन्फ्यूजन वाली ना तो कोई बात है और चीज़ें बहुत ही सिंपल और क्लियर है, कुछ भी बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स नहीं हुआ है आपके लिए। मैंने भी इस पे वीडियो बनाया था, पर या तो आपको ठीक से समझ में नहीं आया या हो सकता है कुछ भी कन्फ्यूजन रह, रह गया होगा, और वो चाहे जहाँ से हुआ हो या कहीं से भी हुआ हो, तो क्लियरली समझ लीजिए और बहुत ज़्यादा पैनिक मत होइए कि ये क्या न्यूज़ आ गई, अब तो हमारा कुछ नहीं हो सकता, क्योंकि ये आपने भी सुना होगा कि आधा अधूरा ज्ञान वो एक विस्फोट का काम करता है, क्योंकि वो आपको एक गलत ट्रैक पे लेके चला जाता है। वहाँ से आपका माइंडसेट भी चेंज हो जाएगा, वहाँ से आपकी प्रिपरेशन पे भी फ़र्क पड़ेगा, आपने जो अपना गोल डिसाइड कर रखा है उस पर भी असर पड़ेगा। इसलिए कायदे से पहले तो आपको नॉलेज होना ज़रूरी है। तो आइए कुछ पॉइंट्स पे बात कर लेते हैं। TGT PGT exam, TGT PGT में टेट यूपी टेट कब से होगा? तो देखिए, पहले वन टू फाइव में टेट होता था और सिक्स टू एट प्राइमरी और जूनियर का टेट होता था, ये तो क्लियर है एकदम। अब ये बोला गया है कि ट्वेल्थ तक के लिए पढ़ाना है आपको क्लासेस में, तो उसके लिए टेट और यूपी टेट ज़रूरी कर दिया जाएगा, मतलब मैंडेटरी होगा। ये पहले भी जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी थी काफ़ी टाइम पहले ही आ गई थी, लेकिन लागू नहीं हुई थी, ठीक है, क्योंकि 22 में जो आपने आ, अपना फॉर्म फिल किया है टीजीटी पीजीटी का पुराना वाला, तो उसी टाइम से था कि लागू होगा या नहीं होगा, लेकिन हुआ नहीं। इसी तरीके से जीएस के बारे में भी बहुत सारी बातें चल रही है, ठीक है। अदर स्टेट्स में है, जीएस है, अदर सब्जेक्ट्स है, आप सभी को पता होगा, और उसके साथ में टेट भी है, लेकिन अपने यहाँ यूपी में नहीं है, राइट। तो उसी चीज़ के लिए बोला गया है कि अब नाइन टेंथ का भी होगा, इलेवन ट्वेल्थ का भी होगा, टेट होगा, जो कि अभी तक हुआ नहीं है। तो टेट उसमें कंपलसरी होगा। आपका जो 22 वाला एग्जाम है उसमें तो किसी भी एंगल से नहीं हो सकता है, तो ये क्वेश्चन ही नहीं आता है कि उस वाले एग्जाम में होगा या नहीं होगा, क्योंकि ऑलरेडी जो नोटिफिकेशन आ चुका है उसमें अमेंडमेंट होना it's not an easy task, बहुत जल्दी और इस टाइप से कुछ नहीं हो सकता है उसमें, तो वो तो आपका एज इट इज़ रहेगा। हाँ, ये है कि जो आपकी अपकमिंग वैकेंसी है, यानी कि जो वैकेंसी अब नई निकलेगी उसमें आपका टेट भी आपको देखने को मिल सकता है, और वो भी कोई बहुत श्योरिटी नहीं है, क्योंकि अभी इनको टेट कराना पड़ेगा, उसके बाद में ये वैकेंसी आने का कोई वैलिड पॉइंट बनता है। ऐसा तो है नहीं कि वैकेंसी निकाल देंगे और उसके बाद में टेट होगा, तो वो तो एकदम कोई सेंस वाली बात ही नहीं होगी, तो उसमें भी टाइम लगेगा। तो मे बी चुनाव जो माहौल बना हुआ है इलेक्शन का, उस मोड को देखते हुए नया शिक्षा सेवा चयन आयोग बनते ही हो सकता है आपकी नई वैकेंसी भी आए तो उसमें टेट ना लागू किया जाए। इसमें अभी कोई भी किसी तरीके की श्योरिटी नहीं है। अब आप क्या कर सकते हो, being very practical, being an aspirant, एक रिस्पॉन्सिबल एस्पिरेंट के तौर पे आप ये कर सकते हो कि अगर टेट आता है तो वो आप नहीं किया हुआ तो उसको आपको करना चाहिए, ठीक है, ताकि आपके पास में एक रास्ता क्लियर रहे। अगर उसमें अवेल होना है, अगर वैकेंसी में आता है तो भी अच्छी बात है, नहीं आता है तो और भी अच्छी बात है। तो पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है, बाकी जगह लागू है, ऐसे ही जीएसबी आता है, हो सकता है जीएसबी ऐड होकर आए और पॉसिबिलिटी है कि जीएसबी आए, उसमें हो सकता है टीचिंग एप्टीट्यूड की कुछ चीज़ें डाल दे, क्योंकि देखिए ये जनरल चीज़ें हैं। You are going to be a teacher, तो सीटेट वगैरह आपने किया है तो टीचिंग एप्टीट्यूड है, ये सारी चीज़ें आती है, तो हो सकता है कुछ क्वेश्चंस वो हों, कुछ जीएस के हों, ऐसे करके थर्टी क्वेश्चंस के अराउंड आ जाए, ठीक है। तो उसमें पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है कि वो आएगा तब हम क्या करेंगे। जो चीज़ अभी आपके सामने है ही नहीं उसके लिए इतना ज़्यादा परेशान मत होइए, एक बार सामने आने दीजिए, उसके बाद में आप देखना। तो कई लोगों ने तो प्रिपरेशन ही चेंज कर दी, अपना एकदम माइंड ही डाइवर्ट कर दिया। तो ऐसी कोई न्यूज़ नहीं है जो आप मतलब अचीव नहीं कर सकते, जो एकदम से आपके दिमाग में नेगेटिविटी भर दे, ऐसी न्यूज़ नहीं है। अब ऐसे तो अगर हम लिख के डाल दे अब कुछ नहीं हो सकता, ये हो गया, अब क्या होगा, अब तो ये भी लागू हो गया, अब बनना और भी मुश्किल, ऐसा कुछ भी नहीं है जिससे अब आपका टीचर बनना ही मुश्किल हो जाए। इतना कोई बहुत बड़ी इसके अंदर चीज़ नहीं है। हाँ ये है कि टेट हो जाए उसके बाद में वैकेंसी आए तो सेंस बनता है। अब दूसरी बात है कि पीजीटी में पहले नहीं मांगा जाता था, अब आपका बीएड वगैरह मांगा जाएगा, तो उसमें वही लोग शामिल हो पाएंगे जिन्होंने बीएड किया है, ठीक है। पहले बीटीसी वाले भी उसमें फिल करते थे, तो अब बीएड वालों को ही दिया जाएगा। तो ये तो मतलब पूरी पूरी पॉसिबिलिटी है कि बीएड होगा पीजीटी में। अब आती है आपके बात जीआईसी में, तो उसमें भी हो सकता है आपको देखने को मिले, पॉसिबिलिटी है पूरी पूरी। और अब बात करते हैं नया शिक्षा सेवा चयन आयोग का क्या है सीन। देखिए अगर हम प्रैक्टिकल होके बात करें, न्यूज़पेपर में जो आया सारी जगह से न्यूज़ मिलती है, लेकिन जो दिख रहा है वो होता नहीं है। काफ़ी लेट खींच के ले गए हैं ये टाइम, और अब इलेक्शन के पास आ गई हैं सारी चीज़ें, ठीक है। तो जो न्यूज़ अभी लास्ट आई थी कि इस महीने मतलब कि फैब लास्ट तक आपका सारी सारी प्रोसेसिंग पूरी हो जाएगी। यहाँ पे मैं ये सारी बातें नहीं करूँगी कि वो कहाँ गया, वो पेपर कहाँ गया, वो साइन करेंगे, ये साइन करेंगे, वो सब चीज़ों का कोई मतलब नहीं है। लेकिन हाँ ये है कि इस मंथ लास्ट तक हो जाएगा, ऐसा न्यूज़ कह रही है, और पॉसिबिलिटी भी है क्योंकि आपका चुनाव पास में है तो हर चीज़ें अच्छी दिखानी होगी। कोई नहीं चाहेगा कि नेगेटिविटी या फिर कहीं से भी उनका नेगेटिव पॉइंट जाए और उनके जो वोट्स हैं उस पे वोट बैंक पे कोई फ़र्क पड़े। फिर है आपका LTGIC vacancy आएगी या नहीं। LTGIC vacancy बिल्कुल आएगी, मे बी होली के आसपास आपको देखने को मिल जाए जिस तरीके की न्यूज़ मिल रही है। और अगर नहीं होता है तो जून जुलाई के आसपास मिलेगी आपको देखने को। और वैसे पॉसिबिलिटी है मार्च के लगभग आपको होली से पहले पहले LTGIC का जो नोटिफिकेशन है वो देखने को मिल जाएगा, ठीक है। और अगर आप ये कहें कि आचार संहिता वगैरह, तो इस पे आपको पता है कि कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आप नया विज्ञापन निकाल सकते हैं। लोक सेवा आयोग पे इन सब चीज़ों का कोई प्रेशर नहीं रहता, कोई बाउंडेशन नहीं होती है। तो आई होप ये सारे पॉइंट्स आपके क्लियर हो गए होंगे। और दूसरी चीज़ ये देखिए आप कि LTGIC की जो वैकेंसी है आए हुए भी ये छठा साल है, तो काफ़ी टाइम हो गया, 2018 में आई थी, तो अब वैसे भी आनी आनी है। और जब बात हुई थी विकी खान जी के अध्यक्ष से, तो वहाँ पे भी उनकी यही बात हुई थी कि विज्ञापन रेडी है, थोड़ी बहुत चीज़ें हैं, अब उसको नाम आप दे दो, चाहे अर्हता विवाद का, चाहे आप नाम दे दो कि शासन स्तर से अभी लंबित है, बहुत सारी चीज़ें हैं, लेकिन हमें मतलब है इससे कि आएगी कब वैकेंसी, रीज़न क्या है, उससे हमें कोई लेना देना नहीं है। ऐसे तो पूरे दिन आप वीडियोस स्क्रॉल करते रहो, माइंड डाइवर्ट होता रहेगा और सारा इफेक्ट जो है वो आपका प्रिपरेशन पे आएगा। तो ये जो वैकेंसी है आपकी LTGIC की, ये आनी है। If you are preparing for this vacancy and you have targeted this, तो इसको आप टारगेट बनाओ और डेफिनेटली इसकी प्रिपरेशन आप कंटिन्यू रखो, ठीक है। नया शिक्षा चयन आयोग कब आपका कंप्लीट होगा उस बारे में भी हमारी बात हो चुकी है, और LTGIC वाला भी पॉइंट आपका क्लियर हो गया। टेट और यूपी टेट और जो बीएड लागू करने वाली बात है, आई होप वो पॉइंट भी आपका क्लियर हो, हो गया होगा, तो इतना पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है। और ये जो टीजीटी पीजीटी का एग्ज़ाम है, इसकी जो स्थिति है कि क्या बनी हुई है, वाकई में लेट बहुत हो गई है, मॉरल डाउन हो रहा है। और जब आपके कमेंट पढ़ने को मिलते हैं ना, तो साफ उससे पता चलता है कि भाई अब तो एकदम आंसू ही निकल जाएंगे, क्योंकि अगर गले तक कुछ कोई चीज़ आ जाए ना, एक इंतज़ार का भी एक टाइम होता है, चाहे आप कितने ही ब्रिलियंट क्यों ना हो, लेकिन वो जो एक मेंटल प्रेशर होता है ना, वो मेंटल प्रेशर आपको परेशान करता है। वो फिनेंशियल कंडीशन से भी होता है, फैमिली से भी होता है, जॉब का होता है, कई लोग प्राइवेट और गवर्नमेंट दोनों में कंफ्यूज हो जाते हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं। If you have any of the question related to this, तो प्लीज़ कमेंट आप करना, उस पर मैं वीडियो ज़रूर लेकर के आऊँगी। कुछ क्वेश्चंस आ रहे हैं आपके। तो टीजीटी पीजीटी का एग्ज़ाम की स्थिति तभी क्लियर होगी, पॉसिबिलिटी है कि इनको कराना चाहिए इलेक्शन को देखते हुए, लेकिन ये क्लियर तभी होगा जब आपका नया शिक्षा सेवा चयन आयोग एकदम से बनके तैयार हो जाएगा, जैसा कि फेब लास्ट के लिए बताया गया है। तो ये सब चीज़ें जब क्लियर होंगी तो सारी ही चीज़ें एकदम शीशे की तरह क्लियर हो जाएंगी। एंड डेफिनेटली आई विल अपडेट, क्योंकि फालतू के कोई भी वीडियो मैं कभी ले करके नहीं आती कि एक ही न्यूज़ को आपको रिपीटेडली बताऊं और आप किसी ना किसी तरीके से परेशान हो। जब भी ऑथेंटिक न्यूज़ आएगी जो आपके लिए बेनिफिशियल होगी और आपको एक सही ट्रैक दिखा सकती है, only that news I deliver to you. तो ये सारी चीज़ें हैं। बाकी ग्रामर हमारा चल रहा है तो उसको ज़रूर आप देखो, और कोई अगर आपको क्वेश्चन हो तो please do comment in comment box. Thank you so much for watching and giving your precious time. I hope you are doing your preparation really well.